Hi everyone, that's I Shubham Grover and welcome back to SSC abhinay maths। कैसे हैं भाई सभी स्टूडेंट्स? आ जाइएगा सेशन के अंदर और एक बारी मिलकर सभी स्टूडेंट्स शेयर भी कर दीजिएगा क्लास को, ताकि अपनी क्लास सभी तक बहुत अच्छे से पहुंच जाए। सभी को जय श्री कृष्णा, राधे राधे, हर हर महादेव मेरी तरफ से। कैसे हो भाई सभी स्टूडेंट्स? एक बारी जल्दी से आ जाइएगा सेशन के अंदर। चलें भाई स्टार्ट करें अपनी क्लास को। आप सभी को पता है, एक सेकेंड वॉइस आ रही है इसमें, ठीक है। चलो भाई गुड मॉर्निंग जी, गुड मॉर्निंग। आवाज़ प्रॉपर है मेरी, आप सभी तक आ रही है? I am audible to you all, बता देना एक बारी, ठीक है। फिर चलते हैं। चलो गुड मॉर्निंग जी, गुड मॉर्निंग। चलो तो स्टार्ट करते हैं हाइलाइट्स के साथ अपनी। आप सभी को मालूम है बहुत इंपॉर्टेंट होती है हाइलाइट्स आप सभी की। तो अब एक एक्सरसाइज जो कि हम कह सकते हैं जिसका इकतीसवां एडिशन है, कौन सा मैम? थर्टी फर्स्ट एडिशन यूएस के साथ हो रही है। अगर हम बात करें आप लोगों से तो क्या है मालाबार एक्सरसाइज का नाम क्या है मैम? भाई मालाबार एक्सरसाइज है, जो कि आप लोगों की क्या फ्रॉम अगस्त 11 से 21 के बीच में ऑर्गेनाइज जो है वो करवाई जाएगी। यानी कि अगर हम बात करते हैं मालाबार एक्सरसाइज जो कि अगस्त 11 से आप लोगों की अगस्त 21 तक ऑर्गेनाइज करी जाएगी और ये 10 दिन की है। भाई कितनी की? अगर हम इस डे की बात कर दे तो 10 डेज की है। और अगर हम बात कर दे तो इसको होस्ट कौन सी कंट्री कर रही है, तो मैम ऑस्ट्रेलिया जो है वो इसको होस्ट कर रहा है। कौन कर रहा है भाई? ऑस्ट्रेलिया जो है वो इसको होस्ट कर रहा है, जिसके अंदर US, Japan, India and Australia क्या कर रहे हैं, भाग जो है ले रहे हैं। तो ये आप लोगों को यहाँ पे समझ में आई होगी कि भाई किस किस के मध्य जो है वो एक्सरसाइज आप लोगों की हो रही है भाई, ठीक है। एक सेकंड रुकना, अच्छा ये बंद हुई नहीं है, मैं सोची थी ये बंद हो गई है मेरी तरफ से, ठीक है जी। चलें, तो ये क्या है, ये एक एक्सरसाइज है जो कि अगर मैं बात करूं यूएस, जापान, इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के मध्य मध्य करी जा रही है। एडिशन पूछ ले तो आप बता देना थर्टी फर्स्ट एडिशन इस बार का यह हो जाता है भाई। क्लियर, यहाँ तक आप लोगों को समझ आ गई। तो अब ये आप सभी को ये भी समझ में आ रही होगी कि ये एक्सरसाइज कौन सी है, नेवी की एक्सरसाइज आप सभी की यहाँ पर बन जाती है भाई, ठीक। चलें आगे, क्लियर भाई, चलें आगे। चलो नेक्स्ट हाईलाइट की तरफ चलते हैं। अब आप लोगों को कल मैंने अमृत भारत स्कीम के बारे में, योजना के बारे में बताया था, जिसके अंदर हमारे देश के प्रधानमंत्री कितनी आप लोगों के रेलवे स्टेशन को क्या कर रहे हैं, रीडेवलप्ड जो है वो कर रहे हैं। तो अब इसके जरिए है ना, इन जो डेवलपमेंट हो रही है और रीडेवलपमेंट हो रही है किसकी मैम, रेलवे स्टेशन की, रेलवे स्टेशंस की, तो उसके अंतर्गत एक और प्रोजेक्ट भी इंक्लूड है जो कि आप लोगों के जम्मू कश्मीर से स्टार्ट होकर कन्याकुमारी तक जो है वह जाएगा। तो अब ये 2024 तक क्या है, कनेक्टिविटी, रेल कनेक्टिविटी प्रोवाइड कर दी जाएगी डायरेक्ट अगर हम बात करें जम्मू कश्मीर से या फिर कश्मीर से कन्याकुमारी तक में। तो एक यह भी अपडेट इसी के साथ साथ आप लोगों की यहाँ पर बन जाती है। इसका किसके किसके द्वारा अनावरण करा गया, तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा क्या करा गया, इसका अनावरण जो है, इनॉग्रेशन जो है वह किया गया है। ठीक है, अमृत भारत स्कीम के अंतर्गत ही। ठीक, एक ये हो गई। फिर बात करते हैं आप सभी से, मैंने आप लोगों को बताया जैसे कि बहुत सारे एम्बेसडर होते हैं, राजदूत होते हैं, है ना, एक कंट्री से दूसरी कंट्री और दूसरी कंट्री के हमारे कंट्री के अंदर। तो अभी बात करी जाए जो विपुल हैं, इनका नाम क्या है भाई, विपुल। अब ये क्या है आप लोगों के नए एम्बेसडर बनाए गए हैं कहाँ के मैम, कतर के। तो कतर एक हम कह सकते हैं एक इस्लामिक नेशन, एक इस्लामिक कंट्री, जो कि आप लोगों की क्या कर रही है यहाँ पे अपॉइंट किए गए हैं Vipul as an what, as an आप लोगों के एम्बेसडर, राजदूत के रूप में। फिर अगर हम बात करें भाई राजदूत क्यों बनाए जाते हैं मैम, तो जो व्यापार है, जो बातचीत है, जो रिलेशन है, जो एक्सरसाइजेज है, वह टाइमली होती रहे। ठीक है, जो आप लोगों की दो देशों के बीच में जितने भी रिलेशंस बन सकते हैं अच्छे, है ना, जो दोनों कंट्रीज को क्या दे, प्रॉफिट दे, और अपना मैसेज कन्वे करके आप क्या कर सकते हैं, यानी कि इनके जरिए, राजदूतों के जरिए आप लोग जो रिलेशन है उसको और अच्छा बिल्ड और अच्छा स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं। तो इसीलिए गाइस क्या होते हैं, ये सब बनाए जाते हैं। अभी बात करी जाए तो 1998 बैच के आप लोगों के क्या है, आईएफएस जो है वह हो जाते हैं। भाई विष्णुतोष नमस्ते, क्लियर, यहाँ तक सबको समझ में आया कि भाई अब कौन अपॉइंट किए गए हैं, विपुल जी जो है वो अपॉइंट करे गए हैं। उसके बाद एक अपडेट मैंने आप लोगों को दी थी कि अगर हम बात करते हैं किसकी आप लोगों से, अगर हम बात करते हैं कंबोडिया की, तो कंबोडिया के जो प्राइम मिनिस्टर थे उनका कार्यकाल काफी लंबा चौड़ा सा था। अब वो कहते हैं कि अब मैं कार्यकाल नहीं करूंगा, अब मेरा पुत्र जो है वो नेक्स्ट प्रधानमंत्री और लीडर जो है वो बनेगा। तो वही है गाइज आप लोगों की न्यूज, जो कि अगर हम बात करते हैं कि एक पिता ने अपने ही पुत्र को क्या बनाया, प्रधानमंत्री जो है वो बनाया कहा, कंबोडिया के अंदर। तो Cambodia kings appoint Hun Manet as PM. तो भाई हुन मानेत कौन है, जो आप लोगों के करंट क्या कह सकते हैं प्रधानमंत्री, उन्हीं के ही पुत्र हैं जो कि कंबोडिया के हो जाते हैं। तो अगर हम बात करें जिनका नाम गाइस क्या हो जाएगा, अगर हम बात करते हैं जिनका नाम हो जाएगा नॉर्डम, नॉर्डम तो नहीं है, ये किंग द्वारा अपॉइंट किए गए हैं, बट अगर हम बात करें प्रधानमंत्री थे, उन्हीं ने अपने पुत्र का नाम जो है वो रिकमेंड करा, जो कि आप लोगों के क्या है, हुन मानेत। अब जो है वो क्या बनाए जाएंगे, पीएम जो है वो बनाए जाएंगे। और अगर हम बात करते हैं अगस्त के समय में ही, यानी कि 22 अगस्त से जो कि ये रोल है, जो कि इफेक्ट में जो है वे आ जाएंगे। ठीक है, अरे Geet, happy belated birthday, happy belated birthday, है ना। चलो, जो आपको वो सब मिले जो आप अपनी ज़िंदगी में चाहते हैं, जो आप अपनी लाइफ से उम्मीद करते हैं, आप मेहनत करते हैं, आपको वो सब मिले, है ना। आने वाले टाइम में, अभी तो आप छोटे हो, बट हाँ आने वाले टाइम में आपको वो सब मिले जिस जो भी आप चाहते हो अपने जीवन में, ठीक है। चलो आगे चलते हैं। अगला सवाल अगर हम बात करते हैं और अगला हाईलाइट की अगर हम बात करते हैं, जो टेनिस टूर्नामेंट है, अभी आपको पता है बहुत सारी टेनिस टूर्नामेंट होती है, हमारे ग्रैंड स्लैम वगैरह होते हैं, ऑस्ट्रेलिया ओपन भी, सॉरी यूएस ओपन भी जो है वो भी आप लोगों का होने वाला है। तो अभी बात करी जाए इसमें आप लोगों के जो पराथन है, ये क्या करते हैं भाई, स्पेन के अंदर जो है वो वुमेन डबल्स के अंदर क्या कर लेते हैं, मेडल जो है वो जीत लेती है भाई। तो ये आप लोगों को क्या करना है, ये आप लोगों ने बिल्कुल ध्यान में जो है वो रखना है भाई, ठीक है जी। समझ गए यहाँ तक? आज पता नहीं अपनी मर्जी से ही चल रहा है ये सामने वाली डिस्प्ले, ठीक है। पीडीएफ नहीं मिली, पीडीएफ तो भाई कल अपलोड करवा दी थी मैंने, अपनी तरफ से तो दे ही दी थी। अच्छा, अभी क्या होता है आपको पता है मणिपुर के अंदर वायलेंस वगैरह जो चल रही है उसके तहत सुप्रीम कोर्ट ने क्या करा है, तीन महिलाओं की क्या करी है आप लोगों की एक कमेटी जो है वो बिठाई है, जो कि वायलेंस के ऊपर क्या करेंगी, अब कार्य जो है वो करेंगी। इसके ऊपर पूरा का पूरा एक हम कह सकते हैं कमेटी बैठी है जो कि वर्क करने वाली है। तो वही है कि सुप्रीम कोर्ट ने तीन मेंबर की जो कमेटी है वुमेन्स की वो बिठाई है, जो कि आप लोगों की पूर्व हाई कोर्ट की जज भी रह चुकी हैं। और ये किस लिए करा गया है, मणिपुर के अंदर जो वायलेंस अफेक्ट हुआ है उसके लिए भाई, है ना। क्योंकि मणिपुर गवर्नमेंट जो है वहां पे तो और अलग-अलग प्रकार की चीजें आप लोगों को और भी देखने के लिए मिल रही हैं, बट वो जो मुद्दा था ना उससे आगे कोई भी वर्क देखने के लिए नहीं मिल रहा। तो अब सुप्रीम कोर्ट द्वारा क्या किया गया है, तीन मेंबर या फिर आप कह सकते हो तीन जो फॉर्मर जज हैं आप लोगों की हाई कोर्ट की, उनको बिठाया गया, उनकी कमेटी बिठाई गई है जो कि कार्य करेंगी इस वायलेंस के ऊपर भाई, ठीक है। नमस्ते जी, नमस्ते भाई, ठीक है, एक्स वाई जेड टीवी। फिर बात करते हैं गाइस, आप लोगों को पता है प्रणॉय जो है उन्होंने जो कि आप लोगों की ऑस्ट्रेलियन ओपन जो है वे हुई है, उसके अंदर वे क्या कर चुके हैं, आप लोगों की हार जो है वे चुके हैं। अब जीत कौन चुके हैं, जो कि अगर हम बात करें चाइना के विन होंग यांग जो है वो जीत चुके हैं। अब ये जो है वो इसके अंदर हार चुके हैं, यानी कि अपने इंडियन जो है वो ऑस्ट्रेलियन ओपन यहाँ पर मतलब यहाँ पर जो है जीतने वाले प्लेयर कौन हो जाते हैं आप लोगों के, वेन होंग यांग जो है वह हो जाते हैं भाई। तो ठीक है, यहाँ तक आप लोगों को अच्छे से समझ में आई होगी। उसके बाद अगर मैं बात करती हूँ आप लोगों से कि जो बांग्लादेश है भाई, ये क्या कर रहा है ट्रांसपोर्टेशन के और जो गुड्स वगैरह होते हैं उसको ट्रांसपोर्ट करने के लिए चार लेन वाला सिस्टम जो है वो लॉन्च जो है, रूट जो है वो लॉन्च कर रहा है भाई, ठीक है। चलो अभी बात करी जाए, ये आप लोगों की स्वदेश दर्शन 2.0 जो है वो किसके द्वारा लॉन्च कर दी गई है? मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म द्वारा जो है वो लॉन्च कर दी गई है। कहाँ पर मैम? उत्तर प्रदेश के अंदर, ठीक है। किसके अंदर भाई? उत्तर प्रदेश के अंदर आप लोगों की स्वदेश दर्शन 2.0 को लॉन्च कर दिया गया है भाई, ठीक है, प्रयागराज वगैरह के लिए। अभी बात करी जाए आप लोगों से तो 11 बजे आप लोगों को पता है static gk का सेशन जो है वो होता है, ये बात आप सभी ध्यान में रखिएगा और आप इस सेशन के अंदर आके अपनी तैयारी को और बेहतर जो है वो कर सकते हैं। अब हम लगाएंगे यहाँ से क्वेश्चंस को, जो कि आप ये देखना कि कल की हाईलाइट के ऊपर भी बेस्ड होंगे और आज की हाईलाइट्स के ऊपर भी बेस्ड होंगे और कुछ क्वेश्चन आप लोगों को बिना हाईलाइट वाले भी मिलेंगे, यानी कि तीन तरीके के आपको यहाँ पे क्लास में क्वेश्चन जो है वो मिलने वाले हैं। पहला सवाल आप लोगों से बोलता है कि हाल ही में यूक्रेन शांति वार्ता कहाँ आयोजित की गई है, तो ये कल की हाईलाइट का सवाल जो है वे हो जाता है। जरा मुझे बताना, मैंने बताया था आप सभी को कि ये कहाँ पर ऑर्गेनाइज जो है वह करी गई है भाई, दीजिए आंसर, दीजिए आंसर, कहाँ पर ऑर्गेनाइज की गई है? जनेवा। देखो कल आप लोगों ने हाईलाइट ढंग से जो है वो पढ़ी नहीं थी और मैंने आपको बोला था कि क्वेश्चन आप सभी क्या रखेंगे, ध्यान में जो है वो रखेंगे। मैंने क्या बताया था, ये जो आप लोगों के यूक्रेन पीस वॉर जो है वे हो रही है, यानी कि पीस के ऊपर, शांति के ऊपर मीटिंग जो है वे हो रही है और ये जेडा के अंदर हो रही है, इसको होस्ट कर रहा है सऊदी अरेबिया। तो मैंने आपको बताया भी था, और भारत इसके अंदर क्या कर रहा है भाई, पार्टिसिपेट जो है वह भी कर रहा है। तो अगर हम बात करें होस्टिंग नेशन कौन है इस बारी, तो होस्टिंग जो कर रहा है वो है सऊदी। रशिया यहाँ पे इनवाइटेड नहीं है, क्योंकि रशिया द्वारा ही तो क्या किया गया है, रशिया द्वारा ही तो नुकसान करे गए हैं। आप लोगों ने रशिया और यूक्रेन के युद्ध के बारे में बहुत बहुत पढ़ा है, तो यहाँ पे ये इनवाइटेड जो है वो नहीं है भाई। अभी अगर हम बात करें इसके, उस पे बात करने के लिए 40 डिफरेंट डिफरेंट नेशंस को क्या किया गया है, इनवाइट किया गया और ये अपने सुझाव जो हैं वह रख रहे हैं। तो अगर हम बात करें भारत की तरफ से कौन अध्यक्षता कर रहा है, यानी कि भारत की तरफ से कौन रिप्रेजेंटेटिव है इसके अंदर, जरा मुझे बताइएगा, who is the representative of, अगर मैं बात करूं ये जेडा के अंदर जो कॉन्फ्रेंस हो रही है यूक्रेन पीस टॉक के ऊपर, यानी कि शांति जो वार्ता करी जा रही है, तो भारत की तरफ से कौन जो है वो आप लोगों के होस्ट जो हैं वो कर रहे हैं भाई। तो अजीत आप लोगों के कौन है मैम, डोवल जो है वो क्या कर रहे हैं, अजीत डोवल।
जो है वे भारत की तरफ से क्या कर रहे हैं भाई, रिप्रेजेंट जो है वे कर रहे हैं, या फिर भारत को रिप्रेजेंट जो है वे कर रहे हैं, या फिर भारत की तरफ से अध्यक्षता जो है वह कर रहे हैं भाई। तो ये आपको क्या करना है, ये आप लोगों को बिल्कुल ध्यान में जो है वे रखना है। कल की हाईलाइट से करवाया क्वेश्चन, कुछ ज़्यादा टफ नहीं है, ऐसा नहीं है कि पढ़ाया नहीं, कल ही पढ़ाया है मैंने आपको। फिर बात करते हैं आप लोगों से, ये देखो ये भी मैंने आपको कल की हाईलाइट में करव-, कवर करवाया था। क्या करवाया था कल की हाईलाइट में? मैंने बताया था कि एक एडिशन है डुरंड कप का। डुरंड कप कौन सी होती है मैम? फुटबॉल का टूर्नामेंट जो है वे होता है, और एक पुराना, सबसे पुराना हम कह सकते हैं फुटबॉल का टूर्नामेंट है, सबसे पुराना जो फुटबॉल खेली जाती है या फिर फुटबॉल टूर्नामेंट जो होते हैं वह है। तो अभी बात की जाए आप सभी से कि डुरंड कप जो है वो कब से कब तक ऑर्गेनाइज किया जा रहा है मैम? स्टार्ट तो हो चुका है 3 अगस्त से और चलेगा आप लोगों का 3 ही सितंबर तक में। इसको होस्ट किसके द्वारा करा गया या फिर इसका इनॉग्रेशन जो है वो किसके द्वारा करा गया है? तो हमारे देश के जो डिफेंस मिनिस्टर हैं राजनाथ सिंह, राजनाथ सिंह द्वारा जो है वह किया गया। और इसका एडिशन कौन सा हो जाता है? तो 132 एडिशन जो है वह आप लोगों का हो जाता है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा आप लोगों का? डी जो है वह आप लोगों का बिल्कुल करेक्ट आंसर आप सभी का यहाँ पर बन जाएगा। बताओ इस सवाल को आप लोगों का करवाया गया था नहीं करवाया गया था? बिल्कुल करवाया गया था। कोलकाता, गुवाहाटी, शिलोंग ऐसी जगहों पर क्या हो रहा है, इसका ऑर्गेनाइज इसको जो है वे करवाया जा रहा है। अगर मैं बात करूं मैम कोलकाता, ठीक है, गुवाहाटी, शिलोंग, यहाँ पर क्या करवाया जा रहा है, इसको ऑर्गेनाइज जो है वे करवाया जा रहा है भाई। सवाल अगला आप लोगों से क्या बात करता है, कहता है जरा बताइएगा कि देश में पहला आपको एक ऐसी साइट मिली है on site iconic site museum जहां पर बनाया जा रहा है। अब क्या है ना गाइस, काफी पुराना, काफी पुराना, जैसे कि हम जब चलते हैं एंशिएंट हिस्ट्री की तरफ अपनी, तो हम लोग वहां पर देखते हैं आप लोगों को पुराने, अ, जो लोग धातु इस्तेमाल किया करते थे, लोहा, सोना, चांदी, ठीक है। उसके बाद हम बात कर सकते हैं खनन, जो अगर हम बात कर देते हैं जिसको हम लोग कह देते हैं वे इस्तेमाल करते थे। उसके बाद बाजरा, धान, ये सब जो है वो देखने के लिए मिले हैं। टूटे हुए कलश देखने के लिए मिले हैं यहाँ पर। और अगर मैं बात करती हूँ तो जमीन में दफन कलश भी देखने के लिए मिले हैं। तो हमारे आर्कियोलॉजिकल सर्वे द्वारा क्या किया गया, एक सर्वे करा गया आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया द्वारा, और इसके अंदर ये बताया गया कि भाई क्या है, यहाँ पर आप लोगों की भिन्न भिन्न धातु जो है वो आप लोगों को देखने के लिए मिली है। जैसे कि अगर हम बात करें धान हो गया, बाजरा हो गया, और अगर मैं बात करती हूँ आप सभी से कि लोहा, लोहा हो गया, ठीक है, और भी बहुत सारे जैसे कि जो हम कह सकते हैं मेटल्स वगैरह, नॉन मेटल्स वगैरह जो है वो यहाँ पर देखे गए हैं। तो अब ये कितने एकड़ में फैला हुआ है? ये 119 एकड़ में जो है वे फैला हुआ है आप सभी का। तो ये कहाँ पर देखने के लिए मिला है जरा बताइएगा, तमिलनाडु, केरला, गोवा या फिर आप लोगों का कर्नाटका के अंदर। जी हाँ बिल्कुल। तो अगर हम बात करें आप सभी से कहाँ पर मैम, तमिलनाडु के अंदर आप लोगों को ये जो साइट है वे देखने के लिए मिल रही है, जिसको अब क्या करा जाएगा, प्राचीन तमिल के लोगों द्वारा जो इन सब चीजों को यूज किया जाता था उसके बारे में आर्कियोलॉजिकल सर्वे द्वारा बताया गया है। और ये आप लोगों का इतने एरिया में क्या है बनाया जाएगा भाई, संग्रहालय यानी कि म्यूजियम, ठीक है, आइकॉनिक म्यूजियम जो है वो बनाया जाएगा भाई, ठीक है। आगे चलते हैं अगले सवाल की तरफ। क्या बात करता है आप सभी से, कहता है आप लोगों से कि द्रौपदी मुर्मू जी ने, देखो द्रौपदी मुर्मू जी से बहुत सारी न्यूज़ेस जो है वो निकल कर आ रही हैं। कल वन सिक्सटी फिफ्थ कॉन्फ्रेंस भी हमने देखी मद्रास के अंदर जो है वो किसने करी आप लोगों की, मतलब आज वह करेंगी द्रौपदी मुर्मू, वो हमने कल की हाईलाइट में कवर कर ली थी। एक ही सवाल रह गया था हमारा जो कि आर्ट से ही जुड़ा हुआ सवाल है। क्या कहता है कि द्रौपदी मुर्मू द्वारा दो फेस्टिवल्स को ऑर्गेनाइज किया गया और इसका अनावरण जो है वो किया गया, जिसमें से अगर मैं बात करूं एक फेस्टिवल का नाम है उत्कर्ष और दूसरे का है आप लोगों का उमेश। तो यू और यू दोनों ही, दोनों क्या है, यू और यू नाम से ही है। द्रौपदी मुर्मू द्वारा दो फेस्टिवल्स का इनॉग्रेशन करा गया है, एक उमेश और एक उत्कर्ष। उमेश की बात करते हैं तो ये आप लोगों का एक हम क्या कह सकते हैं साहित्य का उत्सव है और ये सबसे बड़ा और सबसे पुराना बुक से जुड़ा हुआ, साहित्य से जुड़ा हुआ उत्सव हो जाता है जो कि उमेश है। उसके बाद उत्कर्ष की बात करते हैं तो ये national festival of folk and tribal performing art है, यानी कि किससे जुड़ा है, ये आर्ट कला से क्षेत्रों से जुड़ा हुआ है जो आपका उत्कर्ष है। अब ये बात करता है कि इसका आयोजन जो है वो हमारी द्रौपदी मुर्मू ने कहाँ पर करा है, पश्चिम बंगाल, गुजरात, उड़ीसा या फिर मध्य प्रदेश के अंदर जो है वह इसका आ, अनावरण जो है वो द्रौपदी मुर्मू द्वारा जो है वह किया गया है। ध्यान से आंसर लगाइएगा गाइस, क्योंकि यहाँ पे जो आंसर आया उड़ीसा वो गलत है। आप सभी ने एक जगह का नाम सुना होगा भोपाल, सुने हो? किसकी राजधानी है जरा बताना मुझे, किसकी राजधानी जो है वे हो जाती है, यहीं पर द्रौपदी मुर्मू द्वारा इसका इनॉग्रेशन जो है वह किया गया है भाई। तो भाई भोपाल किसकी राजधानी है? वेस्ट बंगाल की तो मैडम बिल्कुल भी नहीं है, गुजरात की भी मैम बिल्कुल नहीं है, उड़ीसा तो पहले ही काट दिया, तो कुछ बचा बचा सा दिखाई दे रहा होगा आपको। मध्य प्रदेश बिल्कुल ठीक है, मध्य प्रदेश जो है गाइस आप लोगों का बिल्कुल करेक्ट आंसर यहाँ पर जो है वो मार्क हो जाएगा। क्या हो जाएगा? मध्य प्रदेश के अंदर द्रौपदी मुर्मू द्वारा दो फेस्टिवल्स का इनॉग्रेशन किया गया, एक तो आपका साहित्य से जुड़ा है, दूसरा आप लोगों का कला से, नृत्य से जुड़ा हुआ है, जो कि मध्य प्रदेश के भोपाल में जो है वह किया गया है भाई। अब इसके अंदर क्या है, प्रमोट करना किस चीज को, हमारी कल्चरल डाइवर्सिटी को प्रमोट करना, यानी कि हमारी सांस्कृतिक विरासत और सांस्कृतिक विरासत चीजों को क्या करना, प्रमोट करना इसका काम है, है ना। तो सांस्कृतिक विरासत को क्या करना भाई मैम, प्रमोट जो है वह करना, इसका क्या हो जाता है, काम जो है वह हो जाता है भाई। बिल्कुल ठीक आंसर आप सभी ने यहाँ पर दिया है। सवाल अगला, अब बात करी जाए आप सभी से क्या बात करता है, उससे पहले मैं बता दूं कि आप लोगों के लिए फाउंडेशन 4.0 बैच जो है उसकी क्लासेस 10 तारीख से स्टार्ट हो जाएंगी। आप लोगों का जो भी टारगेट है आने वाले समय में 2024 का या फिर 2025 का ही क्यों नहीं हो, तो आप समय से पहले तैयारी अगर कर लोगे तो हाँ आपकी एक बहुत अच्छी रैंक और आप एक बहुत अच्छे तरीके से अपना सिलेबस कंप्लीट करके बाकी अदर एग्जाम्स को भी डील कर सकते हो। जैसे कि बहुत सारे स्टूडेंट्स होते हैं उनका टारगेट एक तो होता है बट वो बहुत सारे एग्जाम्स जो हैं वो देते रहते हैं, और गवर्नमेंट जो भी तैयारी कर रहा है वो हर एक जो सेक्शन है जो कवर हो सकता है वहां तक वो पेपर देने के लिए कोशिश जो है वो करता है कि हाँ मैम मेरा टारगेट तो ये, बट हाँ मेरा अगर उससे पहले कहीं हो जाता है तो मैं जॉब ले लूँ। तो आप अगर SSC की तैयारी करते हो तो आप ये समझो कि आप किसी भी एग्जाम में बैठ के जहाँ पे जीएस मैथ्स आप लोगों की इंग्लिश अच्छे लेवल की आती है, आप वहां पर इस एग्जाम को दे सकते हो। तो भाई उसी के लिए आप लोगों के लिए बैच आ चुका है जो कि आप लोगों का 4.0 CGL को टारगेट करता हुआ है, बट हाँ आप हर एक एग्जाम के लिए कवर कर सकते हो। फिर बात करी जाए कंप्यूटर आप लोगों का मेंस के अंदर जोड़ दिया गया है और प्री का पेपर हो गया है, अब मेंस की तैयारी के लिए कंप्यूटर पढ़ना पड़ेगा। तो कंप्यूटर मात्र एक रुपये में आप लोगों को मिल रहा है। इससे आप क्या कर सकते हो, इससे आप इस क्लास के अंदर ज्वाइन करके अपना पूरा तरीके से सिलेबस जो है वो कंप्लीट कर सकते हो, जो कि इसकी क्लास आप लोगों की इस क्लास के जस्ट बाद होती है, यानी कि 9 AM ही होती है भाई। ठीक, चलो आगे चलते हैं। आगे आप लोगों से क्या बात करता है, अगला सवाल पूछता है। देखो कल मैंने आप लोगों को ये सवाल बताया भी था जो कि हिमालयन हम कह सकते हैं क्या थी, वल्चर थी। अब उसने क्या करा, जन्म भी दिया। तो बात करता है आप लोगों से कि in which state zoo the record of captive birth of Himalayan vulture has been recorded for the first time in India. भाई भारत के अंदर ये जो वल्चर आई थी उसने जन्म भी दिया, तो आप लोग को बताना है कि कौन से कौन से स्टेट जू के अंदर आप लोगों को देखने के लिए मिला है। तो अभी बात की जाए आप लोगों का असम के अंदर, कल इसके बारे में हम लोगों ने हाईलाइट कवर भी करा था ना, नहीं करा तो बताओ कि मैम नहीं हमने हाईलाइट जो है वो कवर नहीं करा था। राइट आंसर आप लोगों का असम। अगर मुख्यमंत्री की बात करते हैं तो कौन हो जाते हैं यहाँ पे, और गवर्नर की बात करते हैं तो कौन। मुख्यमंत्री की बात करी जाए तो आप लोगों के हेमंत बिस्वा शर्मा, हेमंत बिस्वा शर्मा, ठीक है जी। और अगर मैं बात करूं आप लोगों से गवर्नर की, तो गवर्नर कौन हो जाते हैं मैम, गवर्नर हो जाते हैं आप लोगों के भाई मैम कौन, गुलाब चंद कटारिया, गुलाब सिंह कटारिया है ना, गुलाब चंद चंद ही है, सिंह कटारिया जी, ठीक है जी। तो ये आप लोगों को बहुत अच्छे से क्या है ऑलरेडी ही मालूम है भाई, है ना। असम में अभी हमारी जो राष्ट्रपति है यानी कि जो हमारी प्रेसिडेंट है, कुछ समय पहले क्या गई थी, असम गई थी। वहां पे उन्होंने भरोसा नाम की एक एप्लीकेशन को लॉन्च करा था जो कि महिलाओं की सेफ्टी के लिए था। यानी कि अगर हम बात करते हैं वुमेन सेफ्टी के लिए आप लोगों का भरोसा नाम की एप्लीकेशन को जो है वह लॉन्च करा गया था, है ना। गुलाब सिंह कटारिया, गुलाब चंद, गुलाब सिंह कटारिया, ठीक है जी। आगे चलते हैं, फिर बात करते हैं आप लोगों से, जरा बताइएगा कि हाल ही में संविधान पढ़े और जियो अभियान जो है वो कहाँ शुरू किया गया था। देखो अभी हमारे कॉन्स्टिट्यूशन जो है उसको प्रमोट करना, उसमें जो आप लोगों के मौलिक कर्तव्य है, है ना, जो अगर हम बात करते हैं एक तो फंडामेंटल ड्यूटीज होगी और हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन हो गया उसके बारे में लोगों को अवेयर करने के लिए ये जो कैंपेन है आप लोगों का संविधान को पढ़ो और जियो जो है वो लॉन्च किया गया है। जो हमारे मौलिक कर्तव्य हैं, ठीक है, और अगर हम बात करते हैं जो हमारा संविधान है उसके बारे में लोगों को क्या करना, अवेयर करना, इस कैंपेन का गाइस क्या हो जाता है आप लोगों का अवेयरनेस, आप कह लो, आप कह सकते हो अवेयरनेस जो है वो फैलाना कार्य हो जाता है। तो गोवा, राजस्थान, मध्य प्रदेश या फिर बिहार, जो भी आंसर है वहीं के गवर्नर द्वारा इसको क्या करा गया है मैम, वहीं के गवर्नर द्वारा इसको लॉन्च जो है वे किया गया है। तो अभी बात की जाए राजस्थान, आप लोग आंसर दे रहे हो तो कलराज मिश्रा, कलराज आप लोगों के गवर्नर की बात करी जाए कौन है मैम, कलराज मिश्रा जो हैं उनके द्वारा इसको क्या किया गया है, लॉन्च जो है वह किया गया है भाई। यहाँ तक समझ में आया आप लोगों को कि किसके द्वारा जो है वो इसको लॉन्च जो है वह किया गया है भाई, भी बिल्कुल ठीक है। फिर बात करते हैं आप लोगों से, जरा बताइएगा आइंस्टीन क्रॉस निम्नलिखित में से किससे संबंधित है। अब गाइस आप लोगों ने देखा होगा आइंस्टीन क्रॉस की अगर हम बात करते हैं ये क्या है, आप ये सोचो कि जो हमारा ब्रह्मांड है उसके अंदर बहुत सारी आकाश गंगाएं हैं, ठीक है। तो एक आकाशगंगा या फिर हम कह सकते हैं ये जो इफेक्ट है वो किसका है, वो जुड़ा है प्रकाश से, यानी कि लाइट से जुड़ा हुआ आप लोगों का यह है जो इफेक्ट है वे हो जाता है। इसके अंदर क्या करता है कि एक ऑब्जेक्ट दूसरे, यानी कि एक बड़ा ऑब्जेक्ट है, कहने का मतलब क्या है, मैं यहाँ पे खड़ी हूँ, मुझे एक मोटे से बंदे ने क्या कर लिया, आगे मेरे खड़े हो गया, तो मैं कवर हो गई, मैं क्या हो गई, कवर हो गई। ऐसे ही क्या है कि एक ऑब्जेक्ट है उसके ऊपर एक और ऑब्जेक्ट का आ जाना और उसके प्रकाश को तीव्र कर देना, यानी कि उसके प्रकाश को क्या कर देना, उजागर कर देना और ज्यादा तेज कर देना, ठीक है। तो इसको पहली बार इन्वेंट करा गया था 1915 के समय आइंस्टीन द्वारा ही, बट अब बहुत साल बाद जो है वो ये देखने के लिए मिला है, तो 6 अरब साल बाद जो है वो देखने के लिए मिला है। तो अब ये अगर हम बात करें ये क्या है, हमारी जो स्पेस है उससे जुड़ा हुआ है। तो अगर हम बात करते हैं आप लोगों से कि एक दुर्लभ खगोलीय घटना जो है वो यह हो जाती है जिसमें एक ऑब्जेक्ट के ऊपर एक और ऑब्जेक्ट आ जाना और उसके प्रकाश को क्या कर देना, तीव्र जो है, तेज जो है वो कर देना, जिससे लाइट जो है वो काफी ज्यादा देखने के लिए आपको मिलती है, जैसे कि ये आप लोगों को यहाँ पे देखने के लिए मिल रहा है भाई। ठीक है, क्लियर आप सभी को? तो ये इफेक्ट जो है वो स्पेस के अंदर देखा जो है वे गया है। फिर बात करी जाए आप सभी से अगले पॉइंट की और अगले सवाल की, कहता है जरा बताइएगा आप सभी कि कौन सा राज्य विदेशी प्रवासियों को वित्तीय सहायता प्रदान करने के लिए शुभ यात्रा योजना जो है वह बना रहा है। यानी कि निम्नलिखित में से एक ऐसी गवर्नमेंट है, जैसे कि आप लोग जाते हो पर्टिकुलर किसी स्टेट के अंदर जो माइग्रेशन जो फॉरेनर्स हैं उनके लिए, तो वो तो हमारे भारत के अंदर क्या करने आए हैं, एक्सप्लोर करने आए हैं, घूमने के लिए आए हैं। अब उनके लिए क्या करना है, एक टाइप ऑफ लोन जो है, एक टाइप ऑफ योजना जो है वो चलाई गई है, जो कि अप टू कितने लाख तक की है, टू लाख तक की है। आप ये देखते हो कि भाई एक बंदा है वो क्या करा, वो यहाँ से इंडिया से कहाँ चला गया, यूएस चला गया, कनाडा चला गया, या फिर हम कह सकते हैं और कोई नेशन चला गया। जब आप वहाँ पे डिपोर्ट करते हो तो आप लोगों को वहाँ पे बहुत सारे चार्जेस जो हैं वो पे करने होते हैं। इवन अगर आप बात करें वीज़ा चार्ज हो जाता है आप लोगों का, टिकट का हो गया, अदर आप लोग व्हीकल यूज़ करते हो उसका हो गया, वहाँ पे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का अलग चार्ज होता है। तो ये बहुत सारे चार्जेस होते हैं जो कि हेल्प कर रही है ये पर्टिकुलर गवर्नमेंट किसके लिए, जो कि आप लोगों के प्रवासी हम कह सकते हैं, जो कि हम कह सकते हैं माइग्रेंट्स जो हैं वे हैं उनके लिए। तो ज़रा मुझे बताइएगा कि कौन सी गवर्नमेंट ये कार्य जो है वो कर रही है। तो आपका आंसर आया मैम सी, उड़ीसा। नहीं, उड़ीसा तो नहीं कर रही है। अब ये बताओ ये इनमें से एक ऐसा स्टेट है जहाँ पे आप लोगों को बायोडाइवर्सिटी रिच देखने के लिए मिलती है, यानी कि वहाँ पे आपको जैव विविधता भी देखने के लिए मिलती है, ग्रीनरी भी देखने के लिए मिलती है। तो केरला बिल्कुल सही है, एवरीथिंग एवरीवेयर बहुत सही आंसर दिया है। केरला जो है वो बिल्कुल सही आंसर आप सभी का हो जाएगा। तो इसमें इंक्लूड क्या क्या है मैम? इंक्लूड है जैसे कि व्यक्ति आता है उसके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की जो फीस होती है, ठीक है, वेरिफिकेशन की जो चार्ज होता है उसका फीस जो है वे होता है, ये इसके अंदर इंक्लूड है। उनके टिकट्स का खर्चा जो है, यानी कि टिकट्स भी आप लोग क्या कह सकते हो, और जो अदर एक्सपेंसेस होते हैं टिकट के अलावा वो इसके अंदर इंक्लूडेड है, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करते हैं तो और क्या क्या इंक्लूडेड है, जैसे कि वो क्या करते हैं, जैसे कि वो ट्रैवल करते हैं और ट्रैवल करते हुए उनको और अदर एक्सपेंसेस जो हैं वो पे करने होते हैं। तो ये सभी चीज़ें इसके अंदर गवर्नमेंट क्या कर रही है, हेल्प जो है वे कर रही है। और कौन कर रही है, केरला गवर्नमेंट जो है वह कर रही है भाई। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा आप लोगों का, बी जो है केरला जो है वह आप लोगों का यहाँ पर बन जाएगा। फिर बात करता है आप लोगों से कि हाल ही में क्या बनाया गया था। अच्छा, हिरोशिमा और नागासाकी डे जो है वो आप लोगों का ऑब्जर्व किया जाता है प्रतिवर्ष कब? तो आप लोगों ने देखा कल क्या थी, कल कल भी नहीं हम कह सकते, आज क्या है, आज तारीख है आठ, है ना।
ठीक है, तो आप लोगों को पता है कि द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान क्या होता है कि अमेरिका जापान के ऊपर क्या करता है, अपने एटम, एटॉमिक बॉम्ब जो है वो फेंकता है। और पहली बार इतिहास के अंदर ऐसा हुआ था कि किसी टेस्ट के जगह पर, है ना, युद्ध के अंदर यूज किए गए थे एटॉमिक बम। और तब से क्या किया जाता है, लोगों को अवेयर किया जाता है, एक शांति के लिए एक दिवस जो है वे बनाया जाता है हिरोशिमा नागासाकी के रूप में, यानी कि इनके ऊपर क्या किया गया था, बम जो है, बमबारी जो है वे की गई थी। आज भी उनकी बॉडी के अंदर जो लोग हैं जापान वगैरह के, उनकी बॉडी के अंदर उस रेडिएशंस का फर्क जो है वह भी देखने के लिए मिलता है। तो अभी बात करी जाए आप सभी से, लिटिल बॉय बम था भाई आप लोगों का, एक तो लिटिल बॉय था, दूसरा कौन सा था, ये 6 अगस्त को जो है वो हिरोशिमा पर क्या किया गया था, फेंका जो है वे गया था। ठीक है, फिर अगर हम बात करते हैं, फिर एक दिवस आता है हम कौन सा, 9 अगस्त, जो कि नागासाकी से जुड़ा है, नागासाकी से जो है वह जुड़ा है। तो अभी अगर मैं बात करूं तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, 6 अगस्त और 9 अगस्त को आप लोगों का हिरोशिमा और नागासाकी डे जो है वह बनाया जाता है, प्रमोट करने के लिए किसको मैम, पीस को, शांति को प्रमोट करने के लिए आप लोगों का ये दिवस जो है वह बनाया जाता है भाई। जब द्वितीय विश्व युद्ध हुआ था तो टाइम पीरियड बताएंगे गाइज आप सभी कि वर्ल्ड वॉर जो सेकंड होता है वो आप लोगों का कब होता है। अगर हम बात करें 1939 से शुरू होता है और 45 तक कंप्लीटली जो है वो एंड आप लोगों का होता है। तो अगर हम बात करें एग्जैक्ट डेट की तो 1945 आप सभी यहाँ पर समय जो है वो मेंशन्ड कर लेना। दूसरे वाले बॉम्ब का नाम बताओ भाई, एक तो था लिटिल बॉय जो कि आप लोगों का क्या किया गया था, 6 अगस्त को हिरोशिमा पर क्या किया गया था, अटैक किया गया था। इसका इतना बुरा प्रभाव था कि हजारों लाखों लोग जो हैं वो मतलब भगवान जी को प्यारे जो हैं वो हो गए थे, इतना बुरा इसका इम्पैक्ट जो है वो देखने के लिए मिला था। जरा बताएंगे, फैट बॉय था, फैट मैन था, थिन मैन था, कौन सा बॉम्ब जो था वो गिराया गया था आप सभी का? हम्म ठीक है, क्या डाउट है बताओ पिछले क्वेश्चन पे, बताओ। हाँ जी अर्थम ठीक है, चलो जल्दी से बताओ कमेंट सेक्शन में। आ fat man boy atomic bomb था, यही था शायद। अच्छा लिटिल बॉय थिन बॉय तो नहीं था, लिटिल बॉय तो गिरा दिया था 6 अगस्त को, फैट मैन था क्या जरा बताओ। फिर कहता है गाइज आप लोगों से कि Beni Sagar which is in news recently, तो कहता है कि बेनी सागर जो है ना वो हाल ही में खबरों के अंदर बना हुआ था। अब बेनी सागर की बात करते हैं तो ये कौन से स्टेट के अंदर आप लोगों को जो है वो देखने के लिए यहाँ पर मिल जाता है, उड़ीसा, मध्य प्रदेश, बिहार या फिर झारखंड के अंदर आप लोगों को बेनी सागर जो है वो देखने के लिए यहाँ पर मिल जाता है भाई। बताइए जरा। हम्म हम्म, फैटमैन जी बिल्कुल ठीक है, फैटमैन जो है वो एटॉमिक बम हो जाता है। दिलीप बिल्कुल सही आंसर दिया है यहाँ पे। मैम पीडीएफ मिल जाएगी? हाँ प्रमोद पीडीएफ मिल जाएगी, मैंने कौन सी घर लेके जानी है पीडीएफ, बताओ भाई। देखो अगर हम बात करते हैं बेनी सागर की, तो ये क्या है गाइस, क्या है ये, एक हम कह सकते हैं झारखंड के अंदर जगह है। कहाँ पे मैम? झारखंड के अंदर जगह है जहां पर खुदाई करी गई, और खुदाई बहुत सारी जगहों पर करी जा रही है। आपको पता है ज्ञानवापी मस्जिद, आप लोगों को भी एक सवाल मैंने बताया जो कि क्या था, आइकॉनिक म्यूजियम से जुड़ा हुआ था, वहां पे हमारा आर्कियोलॉजिकल सर्वे जो है वो काम कर रहा था, और यहाँ पे हमारा आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया जो है वो काम कर रहा है। अब इसने खुदाई करी है, खुदाई करके बताया है क्या साक्ष्यों के बारे में जो कि हमारी फिफ्थ सेंचुरी से जुड़ा हुआ है, और फिफ्थ सेंचुरी से आगे की चीज़ों के बाद भी क्या है जुड़ा हुआ है, यानी कि इसमें पुरानी चीज़ों के बारे में जो है वो पता चल रहा है और गवर्नमेंट जो है वो इस पे काम जो है वे कर रही है। तो झारखंड इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर जो है वे हो जाएगा। करीबन फिफ्थ सेंचुरी से लेकर आप लोग कह सकते हो सिक्सटीन्थ से लेकर सेवनटीन्थ सेंचुरी तक का इतिहास जो है इसके अंदर आप लोगों को खुदाई करके जो है वो पता लगाया जा रहा है भाई। ठीक है जी, समझ गए आप सभी यहाँ तक? ठीक है जी, ठीक है। और यहाँ पर अगर हम बात करते हैं कि क्या है मैम कि झारखंड में जो आप लोगों के मानव निवास का यहाँ पर जो है इस समय के बारे में पता लगाया गया है कि भाई जो मानव है वो यहाँ पर आप लोगों के क्या है रहते थे भाई। ठीक है, तो राइट आंसर क्या हो जाता है आप लोगों का, झारखंड जो है वो बिल्कुल करेक्ट आंसर यहाँ पर बन जाएगा। फिर बात करते हैं आप सभी से अगला सवाल, कहता है भारतीय नौकरशाही के इतिहास में सबसे लंबे समय तक सेवा देने वाले कैबिनेट सचिव जो हैं वो कौन बने हैं? कहते हैं longest serving cabinet secretary in history of Indian. तो बताएंगे जरा आप सभी कि इंडिया के अंदर आप लोगों के अभी तक के इतिहास में सबसे ज्यादा कार्य करने वाले व्यक्ति जो हैं हमारे कैबिनेट सचिव जो हैं वो कौन बन चुके हैं भाई? हाँ बताइए। हम्म, बिल्कुल श्योर है यार कमेंट आपके। तो अभी बात की जाए गाइज ये कौन है आप लोगों के, पीके मिश्रा जी नहीं मैम। अगर हम बात करते हैं अलका उपाध्याय नहीं बिल्कुल, राजेश वर्मा नहीं मैम। अगर हम बात करते हैं राजीव गब्बा, गब्बा या फिर गुब्बा जो है वो बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। इन्होंने गाइज क्या करा, 2019 से ये क्या है इस पद पर हैं और इनका एक साल एक्सटेंड भी करा गया था पिछले अगस्त के अंदर। तो अभी अगर हम बात करते हैं तो 2023, तो इनका सबसे लंबा सर्विंग टाइम पीरियड जो है वो यह आप लोगों का हो जाता है। तो राइट आंसर अगर हम बात करते हैं क्या है मैम, डी जो है वो बिल्कुल सही आंसर आप सभी का यहाँ पर बन जाएगा भाई। इन्होंने किनका रिकॉर्ड जो है वो ब्रेक करा है, जिन्होंने 1972 से लेकर 1977 तक में हमारे कैबिनेट सचिव के रूप में कार्य करा है। जरा बताइएगा रिकॉर्ड जो है वो किसका ब्रेक करा है। सवाल अगला कहता है आप लोगों से बारी चिन्ना बादाम बारह which has which was launch recently. कहता है ये आप लोगों की कौन सी क्रॉप जो है वे हो जाती है। बारी अगर हम बात करें चिन्ना बादाम बारह जिसे हाल ही में लॉन्च किया गया है, ये किस फसल की एक नई किस्म जो है वे हो जाती है। अभी अगर हम बात करते हैं तो ये जो आप लोगों की वर्षा के बाद में उगाई जाने वाली और वर्षा के टाइम पर उगाई जाने वाली एक किस्म है, वो किस चीज़ की है? गेहूं की है, टमाटर की है, चना की है, या फिर मूंगफली ग्राउंड नट जो है आप लोग जिसे कहते हो वे हो जाती है भाई। तो अभी बात की जाए ये किसकी किस्म है मैम? मूंगफली यानी कि ग्राउंड नट की क्या हो जाती है, एक किस्म जो है वे हो जाती है भाई। जरा मुझे बताना कि मूंगफली का सबसे ज्यादा उत्पादन जो है वो कौन से राज्य के अंदर किया जाता है, यानी कि सबसे ज्यादा प्रोडक्शन जो है वो आप लोगों को ग्राउंड नट का देखने के लिए मिलता है। दीजिएगा आंसर गाइस, ये तो आप लोगों ने पढ़ा ही होगा, दीजिए आंसर। क्लियर है भाई? तो ये कहाँ पर जो है वे किया जा रहा है? इन बांग्लादेश, इन बांग्लादेश। ठीक है जी। हम्म, कहाँ पे देखने के लिए मिलता है आप लोगों को इसका प्रोडक्शन? नहीं नहीं जी नहीं, एवरीथिंग एवरीवेयर नहीं। ठीक है, तार है पैर में जो अटकती है बार बार। ठीक है, केरला है, कर्नाटका नहीं है। ठीक है, आप एक बार चेक करना, केरला गवर्नमेंट कर रही है ना कि कर्नाटका गवर्नमेंट। ठीक है जी, तो ये आपको प्रोडक्शन जो है वो गुजरात के अंदर देखने के लिए मिलता है। कहाँ पे मैम? गुजरात के अंदर जो है वो देखने के लिए आप लोगों को यहाँ पे जो है वे मिल जाता है भाई। क्लियर, डी जो है वो बिल्कुल ठीक है। फिर बात करता है आप सभी से, क्या कहता है कि एक फुटबॉलर हैं जिन्होंने अपनी रिटायरमेंट जो है वो घोषित कर दी है। तो अभी बात करी जाए आप लोगों से किस देश के गोलकीपर जिनका नाम क्या है, जियान लुइंग है, लुइंग बफन ने हाल ही में फुटबॉल से संन्यास की घोषणा जो है वे कर दी है। तो अभी बात करी जाए आप लोगों से कि फुटबॉल से संन्यास की घोषणा करने वाले ऐसे कौन से खिलाड़ी जो है, अच्छा खिलाड़ी नहीं, कौन से देश के खिलाड़ी जो है वो जाते हैं, पुर्तगाल, अर्जेंटीना, इटली या फिर स्पेन के, जिनका नाम गाइस क्या है, जियानी सॉरी जियान लुइंग बफन। ये कौन है मैम? एक गोलकीपर जो है वे है। इन्होंने भाई आप लोगों का एक फीफा का टूर्नामेंट जो सबसे बड़ा टूर्नामेंट होता है उसको भी जितवाया है अपनी कंट्री को, तो उसमें एक पार्ट जो है वो इनका हो जाता है। तो जरा बताइएगा कौन सी कंट्री से जो है वे बिलोंग करते हैं, पुर्तगाल, अर्जेंटीना, इटली या फिर स्पेन। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा आप लोगों का, इटली से क्या करते हैं बिलोंग जो है वो ये आप लोगों के गोलकीपर करते हैं। बहुत सारे क्रिकेटर्स, बहुत सारे फुटबॉलर जो हैं वो आप लोगों के इस वर्ष क्या कर रहे हैं, संन्यास जो है वह ले रहे हैं भाई। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा आप लोगों का, इटली। रोम की अगर हम बात करते हैं, रोम यहाँ पे और यूरो जो है यहाँ पे आप लोगों की इस्तेमाल में ली जाती है भाई। आगे बात की जाए, कहता है अफ्रीकी लोगों में हाल ही में खोजा गया एक जीन का वेरिएंट है जिसको आप C H D one L कह रहे हो। कहता है ये किस बीमारी को नियंत्रण से सहाय, मतलब किसमें हेल्प करेगा बचाने में। तो एक ऐसी बीमारी जो कि क्या है, बहुत ज्यादा डेंजरस भी है, तो उसमें क्या कर रहा है, उसमें क्योर कर रहा है। एक्चुअली में क्या है, इनकी जो यहाँ के लोग हैं, अफ्रीका के लोग हैं, करीबन चार परसेंट से लेकर तेरह परसेंट तक के लोगों के अंदर ये जीन जो है वो पाया जाता है, जिससे एच आई वी एड्स जैसी बीमारियों में क्या है, आ, जैसे कि एकदम से केसेस जो है वो रेज होते हैं। तो इसमें क्या करता है, इनकी बॉडी में ये जो जीन पाया गया है वो इसमें लड़ता है, वो इसमें एक धीरे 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 करके इम्पैक्ट करता है। और ये भी कह सकते हैं कि क्या है भाई, आप लोगों का इस बीमारी को क्या करता है, कंट्रोल भी करता है। तो एच आई वी एड्स जो है वो आप लोगों का यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर बन जाएगा। अच्छा, मुझे एच आई वी एड्स से क्वेश्चन याद आया है कि हमारी कौन सी ऐसी हाई कोर्ट है जिसने क्या करा है, जिसने H I V AIDS people जो इस डिजीज से क्या कर रहे हैं, सफर कर रहे हैं, उनको खाना, उनका रहना जो है वो मुफ्त करा रखा है, यानी कि फ्री कर रखा है। तो कौन सी हमारी भारतीय या फिर हम कह सकते हैं कौन सी हाई कोर्ट है जिसने क्या करा है, H I V AIDS patients के लिए आप लोगों का क्या कर दिया, फ्री कर दिया फूड, मेडिसिन्स वगैरह। बताइए भाई, क्या इसका करेक्ट आंसर जो है वह हो जाएगा भाई। हम्म तो ये हमारी दिल्ली हाई कोर्ट जो है वो हो जाती है। कौन सी बड़ी दिल्ली हाई कोर्ट जो है वह हो जाती है, जिसने क्या करा है, जिसने ये कार्य जो है वे करा। और ये अफ्रीका के अंदर पाया गया एक हम कह सकते हैं जीन जो है, जो कि अफ्रीकन पीपल्स के फोर टू थर्टीन परसेंट लोगों के अंदर जो है वो पाया जा रहा है भाई। तो ये एक अच्छी अचीवमेंट भी है और खोज भी है। आगे बात करते हैं आप सभी से, कहता है आप लोगों से जरा बताना कि उड़ीसा में राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजना का उद्घाटन जो है वो किसने करा है। भाई ये फोर लेन हम कह सकते हैं आप लोगों का प्रोजेक्ट जो है वे हो जाता है, जो कि उड़ीसा के अंदर आप लोगों का क्या किया गया है, बनाया जा रहा है। तो इसका अनावरण जो है वो किसके द्वारा करा गया है, इसका अनावरण हमारे देश के गृह मंत्री द्वारा जो है वह किया गया है। किसके द्वारा मैम, गृह मंत्री जो है जिनका नाम गाइस क्या हो जाता है, अमित शाह हो जाता है, इनके द्वारा आप लोगों का इसका अनावरण जो है वो किया गया है उड़ीसा के अंदर भाई। तो राइट आंसर आप लोगों का क्या हो जाएगा, उड़ीसा और अमित शाह। मोदी जी ने नहीं करा है, ये गलत आंसर हो जाएगा आप लोगों का, ये बिल्कुल गलत है। राइट आंसर क्या हो जाएगा आप लोगों का, अमित शाह जो है वह बन जाएगा। फिर बात करी जाए आप सभी से, तो एक हम कह सकते हैं एक मिसाइल जो कि क्या कर सकती है, हाल ही में India has received anti tank missile, जिसको आप लोग क्या कह रहे हो भाई, स्काइप, या फिर आप बोल सकते हो एन एल ओ एस एक मिसाइल है जो कि कौन सी कंट्री से ली गई है। अब ये क्या कर सकती है गाइस, ये लैंड से भी आप लोगों का क्या कर सकती है, वार जो है वे कर सकती है, वॉर जो है वे कर सकती है, और आप लोगों की एयर से भी वॉर जो है वे कर सकती है। इसकी अपनी क्षमता है बत्तीस किलोमीटर और पचास किलोमीटर जितनी की, कि अगर हम बात करें एयर से तो फिफ्टी किलोमीटर जितना क्या कर सकती है आप लोगों का वार कर सकती है, और लैंड से थर्टी टू किलोमीटर जितना क्या कर सकती है, दाग सकती है, वॉर जो है वो कर सकती है। तो अब ये कौन सी कंट्री से जो है वो भारत ने आप लोगों की इस एंटी टैंक मिसाइल को क्या करा है, लिया है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, इजराइल जो है वो इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर यहाँ पर बन जाएगा। क्या बन जाएगा भाई, इजराइल जो है वो बिल्कुल सही आंसर आप सभी का यहाँ पर जो है वह बन जाएगा। ठीक है, सी बिल्कुल ठीक है। अगले सवाल की तरफ अगर बात की जाए तो ये कल करवाया था हाईलाइट्स के अंदर क्वेश्चन, जरा आंसर बताइएगा। एकल या फिर इंडिविजुअल लेवल पर भी जो आप लोगों की हम कह सकते हैं अदिति गोस्वामी है या फिर अदिति हम कह सकते हैं आ, स्वामी है, उनके द्वारा मेडल जो है वो जीता गया अंडर एटीन के अंदर, और हम कह सकते हैं मात्र सत्रह वर्ष की हैं, जो कि विश्व लेवल पर सीनियर आर्चरी या फिर हम कह सकते हैं कि तीरंदाजी के अंदर मेडल जो है वो लेकर आई है, टॉप जो है वे करा। और अगर हम बात करें मेल में भी, तो अभी बात की जाए हाल ही में किस देश में आयोजित विश्व तीरंदाजी चैंपियनशिप में भारत ने व्यक्तिगत और आप लोगों का कंपाउंड वर्ग में पहली बार जो है वो स्वर्ण पदक जीता है, जो कि इतिहास आप लोगों का रचा गया है। तो ये गाइस क्या हो जाएगा आप लोगों का, ये जर्मनी के अंदर जो है आप लोगों का बर्लिन के अंदर जो है इसकी राजधानी के अंदर टूर्नामेंट जो है वो ऑर्गेनाइज किया गया, जिसमें हमारे भारत एकल और कंपाउंड दोनों लेवल पर क्या लेकर आए हैं, मेडल जो है वे लेकर आए हैं, और इतिहास जो है वो भारत ने यहाँ पर रच दिया है भाई। ठीक है, ठीक है, आगे चलते हैं। आगे क्या बात करता है, अगला सवाल बोलता है कि हाल ही में नाबार्ड ने किस राज्य सरकार को ग्रामीण विकास के लिए 1974 करोड़ रुपए की स्वीकृति जो है वो दी है। यानी कि नाबार्ड क्या कर रहा है, पैसा जो है वो दे रहा है, चाहे कि बात की जाए सिंचाई से, चाहे बात की जाए डेवलपमेंट से, चाहे बात की जाए रूट से, आप लोगों का जो लैंड वाला रूट होता है इन सब चीज़ों के लिए। तो ये जो नाबार्ड है ये किसको आप लोगों का पैसा जो है वे दे रहा है ताकि वो कनेक्टिविटी जो है वो प्रोवाइड कर सके। असम हो गया, राजस्थान हो गया, बिहार हो गया या फिर मध्य प्रदेश हो गया, क्या इसका करेक्ट आंसर जो है वह बन जाएगा भाई, बताइए। मध्य प्रदेश को तो अगर बोले तो नहीं, और बताइए भाई। तो ये किसको दिया जा रहा है मैम? ये राजस्थान को जो है वो इतने करोड़ रुपए दिए जा रहे हैं, जो कि रोड कनेक्टिविटी हो गई या फिर वाटर की चीजें होगी, सिंचाई से जुड़ा हुआ, वाटर से जुड़ा हुई चीज होगी या फिर रोड कनेक्टिविटी होगी। ऐसे इसके अंदर छः सात आप लोगों की चीजें जो है वो इंक्लूड है। रोड कनेक्टिविटी होगी, ये सभी क्या चीजें करी जा रही हैं, प्रोवाइड जो है वो करी जा रही हैं इस पैसों से और इस चीज से, ठीक है। तो जैसे कि रूरल ड्रिंकिंग वाटर सप्लाई हो गया, आप लोगों की इम्प्रूवमेंट होगी भाई ग्रामीण क्षेत्रों की सड़कों के अंदर, और हेल्थ से जुड़ी हुई चीज़ों यानी कि हेल्थ फैसिलिटीज़ भी दी जा रही है। तो कुछ एग्जाम्पल्स हैं ये आप लोगों के जो कि इन पैसों से आप लोगों के इम्प्लीमेंट जो है वे करे जाएंगे। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा आप लोगों का, राजस्थान को ये पैसा जो है वह दिया जा रहा है भाई। ये आंसर कुछ नहीं है, ये बस लिखा है और डुप्लीकेट स्लाइड थी, ठीक है। आगे चलते हैं, फिर बात करते हैं आप लोगों से कि आप लोगों की सरकारी समितियों के केंद्रित केंद्रीय रजिस्टर कार्यालय का डिजिटल पोर्टल किसने जो है वो लॉन्च करा है। Who launch the digital portal of central register of cooperative society C R C S. तो ये सवाल आप लोगों को करवा रखा है, ठीक है भाई, ये सवाल जो है वो आप लोगों ने कर रखा है। तो ये किसके द्वारा लॉन्च जो है वे किया गया है, ये जरा आप सभी बताइएगा भाई, बताइए। और नाबार्ड की बात करी जाए तो 1982 के अंदर नाबार्ड की एस्टेब्लिशमेंट जो है वे करी गई थी, ये आप सभी को बहुत अच्छे से मालूम भी होगा। जो कि क्या बात करता है, जो कि बात करता है आप सभी से एग्रीकल्चर से जुड़ी हुई चीज़ों पर। अरे यार वही तो दिक्कत है ना, यहाँ पे जो रखा होता है वो यही वाला रखा होता है, तो यही यूज़ करना पड़ता है। यहाँ से कान भी बहुत ज़्यादा दुखते हैं, ठीक है। बताइए भाई, किसके द्वारा इसका अनावरण जो है, किसके द्वारा इस पोर्टल को डिजिटल बनाया गया है भाई? अमित शाह द्वारा बनाया गया है, या फिर अगर मैं बात करती हूँ आप लोगों से नरेंद्र मोदी द्वारा बनाया गया, तो इन दोनों में से किसके द्वारा जो है वो ये कार्य करा गया है भाई? तो अगर हम बात करते हैं तो ये किसके द्वारा करा गया, अमित शाह द्वारा जो है इसको बिल्कुल क्या कर दिया गया है, डिजिटल जो है वे बना दिया गया। कौन से को ma'am? Central register of cooperative society के पोर्टल को, ठीक है जी। फिर बात करता है आप सभी से कि क्या है कि which state the first gas, एक सेकेंड रुकना, कि हाल ही में किस राज्य ने पहला गैस इंसुलेटेड सब स्टेशन का उद्घाटन जो है वे करा है, यानी कि अभी बताना है आप लोगों को कि कौन से राज्य सरकार द्वारा ये पहली बार ही ऐसा कार्य करा गया है। तो ये स्टेट आप लोगों का क्या हो जाता है मैम, नॉर्थ ईस्ट का सबसे एक्सट्रीम एंड वाला क्षेत्र या फिर एंड वाला जो हमारा स्टेट है वे हो जाता है, जिसको चाइना अपना मानता है। और यहाँ से चाइना के साथ आप लोगों की भारत से क्या लगती है, सीमा जो है वो साझा होती है। यानी कि इंडिया में अगर हम बात करें अरुणाचल प्रदेश के साथ मैक मोहन रेखा क्या हम कह सकते हैं क्या है, कनेक्टिविटी जो है वो आप लोगों को देखने के लिए मिलती है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा आप लोगों का, अरुणाचल प्रदेश, बिल्कुल ठीक आंसर आप सभी का यहाँ पर बन जाएगा। ठीक है, अरुणाचल प्रदेश में गाइस अभी हाल ही में नए गवर्नर जो है वो बनाए गए थे, कौन बनाए गए थे जरा बताइएगा। अरुणाचल प्रदेश के हाल ही में नए गवर्नर जो हैं वो अपॉइंट किए गए थे, तो कौन अपॉइंट किए गए थे? त्रिविक्रम इनके नाम में जो है वो वर्ड आता है, क्या आता है भाई? त्रिविक्रम इनके नाम में एक वर्ड जो है वो आप लोगों को देखने के लिए यहाँ पर मिल जाता है भाई, बताइए जरा। फिर कहता है आप लोगों से कि हाल ही में आप लोगों के मोहन जिनका हाल ही में निधन हो गया है, ये कौन सी फिल्म से जुड़े हैं भाई? अगर हम बात करते हैं आप लोगों से, एक अभिनेता हैं, एक हम कह सकते हैं एक एक्टर हैं जिनका हाल ही में निधन हुआ है, इनकी लैंग्वेज आप लोगों से पूछी गई है, तेलुगु है, कन्नड़ है, तमिल है या फिर मलयालम जो है वो हो जाती है। कल हम लोगों ने एक, एक और अपडेट पढ़ी थी जो कि गदर, एक हम कह सकते हैं तेलुगु करके एक पोएट थे जिनका निधन जो है अभी हाल ही में हुआ है। ठीक है, तो अभी बात करी जाए ये एक और अभिनेता हैं जिनका निधन हुआ है, तो इनका जो फील्ड है या फिर इनकी जो लैंग्वेज है वो कौन सी थी मैम? तेलुगु लैंग्वेज से ये क्या करते हैं आप लोगों के, तेलुगु कन्नड़, एक सेकंड रुकना, थोड़ी सी कंफ्यूजन होगी, तेलुगु या फिर अभिनेता मोहन जिनका हाल ही में निधन हुआ है। एक सेकंड रुको यार, ये दोनों लैंग्वेजेस एक जैसी सी हैं, है ना, गलत ना हो, एक सेकंड रुको, बस एक बार ही सर्च करने देना, क्योंकि ये दोनों लैंग्वेजेस और बहुत सारे निधन जो हैं वो तेलुगु लैंग्वेज के अंदर जो है वो हो रहे हैं। बस एक सेकंड देना कि गलत जो है वो नहीं जाना चाहिए। ठीक है, तमिल एक्टर हैं, ठीक है, तमिल एक्टर जो हैं वो आप लोगों के हो जाते हैं भाई। कौन से मैम? तमिल एक्टर जो हैं वो आप लोगों के हो जाते हैं। ठीक है भाई, अगर हम बात करते हैं राइट आंसर ठीक है। तो अभी बात की जाए आगे, फिर बोलता है आप लोगों से पीएम नरेंद्र मोदी ने अभी आप लोगों का अमृत भारत स्टेशन जो है उसको लॉन्च करा है, जिसके अंदर 508 स्टेशन, आंसर ही हो गया, 508 स्टेशन जो है वो आप लोगों को देखने के लिए जो है वो मिल रहे हैं। तो अभी बात करी जाए आप सभी से कितने 508 स्टेशन जिनका क्या करा जा रहा है, रीडेवलपमेंट जो है वे किया जा रहा है। बहुत सारे, जैसे कि आप लोगों का झारखंड है, छत्तीसगढ़ है, हरियाणा है, वेस्ट बंगाल है, ऐसे आप लोगों के बहुत सारे हम लोग क्या कह सकते हैं आप लोगों से स्टेशन जो है इसके अंदर कवर हो रहे हैं। तो टोटल अगर हम बात करें 508 है, ये कल की हाईलाइट का ही सवाल है आप लोगों का। फिर बात करता है, जरा बताइएगा कल के दिन हैंडलूम डे जो है वो बनाया गया था सात अगस्त के समय पर, पढ़ाया था नहीं पढ़ाया था? बिल्कुल पढ़ाया था। तो अभी इस बार की अगर हम बात करें थीम जो है वो आप लोगों की कौन सी जाती है, हैंडलूम फॉर सस्टेनेबल फैशन या फिर हैंडलूम फॉर इंडियन लेगेसी या फिर my handloom my pride expo. तो देखना भाई अगर हम बात करते हैं ये 2022 की थी, ठीक है, ये वाली जो है वो 2021 की थी। इस बारी का ये नौवां संस्करण जो है वे हो जाता है और इसका थीम जो है वो आप लोगों का क्या हो जाएगा, ए जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा भाई, ठीक है, क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही जो है वो हो जाएगा, यानी कि आप लोगों का राइट आंसर क्या है, ए जो है वो बिल्कुल करेक्ट है भाई। फिर बात करते हैं आप लोगों से कि जब हैंडलूम डे बनाया गया तो एक ई पोर्टल भी लॉन्च किया गया। मैंने क्या बताया था, जो कि वस्त्र से जुड़ा है, आप लोगों के कपड़ों से जुड़ा हुआ था। तो जरा मुझे बताइएगा ये जो ई पोर्टल था ये आप लोगों का जो थीम थी इसकी वो क्या थी, है ना भाई। तो इसका सॉरी थीम भी नहीं हम कह सकते, इस पोर्टल का जो नाम था वो क्या था, बताइए बताइए भाई, इसका नाम जो है वो क्या था। हम्म तो अभी बात की जाए आप लोगों से भारतीय वस्त्र एवं शिल्प कोश या फिर भारतीय वास्तु एवं शिल्प कोश या फिर भारतीय आप लोगों का आ, वेदांत एवं शिल्प कोश या फिर भारतीय वस्त्र एवं शिल्पकार कोश। तो ये शिल्प कोश था, ठीक है। तो भारतीय वस्त्र एवं शिल्प कोश बिल्कुल करेक्ट आंसर आप सभी का यहाँ पर जो है वह बन जाएगा, यानी कि इसका नाम जो है वो ए बिल्कुल ठीक है। डी जो आंसर दे रहे हैं वो बिल्कुल गलत है। ये पोर्टल है, ई पोर्टल है, ठीक है। हैंडलूम के जो आप लोगों का लॉन्च किया गया है, handloom day, national handloom day वो बनाया गया, उसके अंतर एक ई पोर्टल भी लॉन्च किया गया नरेंद्र मोदी द्वारा। अभी बात करता है प्रेसिडेंट जो हमारी मुर्मू है, इन्होंने वन सिक्सटी फिफ्थ कन्वेंशन जो यूनिवर्सिटीज़ के लिए ये आज के दिन जो गई हैं आठ अगस्त के लिए, ठीक है। तो मुझे ज़रा बताइएगा कि ये कौन सी यूनिवर्सिटी जो है वह जा रही हैं, जो कि आप लोगों की क्या है। हम्म भाई रोशन, बस इस वाले सवालों की हिंदी जो है वो नहीं हो पाई थी और ये कल आप लोगों को हिंदी में ही मिले थे सारे के सारे सवाल, कल हिंदी में पढ़ाए हैं, कल की हाईलाइट के ही क्वेश्चन है आप लोगों के, ठीक है। तो आराम से पढ़ लो, ठीक है। तो अभी बात करी जाए ये क्या है, आईआईटी को यूनिवर्सिटी कोलकाता नहीं, यूनिवर्सिटी ऑफ मद्रास में क्या करा भाई इन्होंने पार्टिसिपेट जो है वो वन सिक्सटी फिफ्थ कन्वेंशन डे पर इन्होंने विजिट जो है वह करा है, भी बिल्कुल ठीक है।
ठीक है, फिर बात करते हैं, एक तेलुगु सिंगर है और एक पोएट भी है, इनका नाम भाई इनका पेशे में पोएट भी आता है। तो अभी बात करी जाए आप लोगों से, इनका निधन जो है वे हुआ है, तो ये कल का ही करवाया सवाल है। इनका नाम गाइस क्या था, गदर, जहाँ पे मैंने आपको बताया था कि जो आप लोगों के राहुल गांधी, इन्होंने इनको ट्रिब्यूट जो है वो भी एक दिया था। तो राइट आंसर गाइस क्या है आप लोगों का, गदर। ठीक भाई, बी बिल्कुल ठीक है। फिर बात करता है गाइस ये वाला सवाल, देखो आपको पता है कि मालाबार रिवर जो फेस्टिवल है वो केरला के अंदर बनाया गया है ना, ये सवाल बहुत बार करवा दिया। अब इसको लॉन्च जो है वो किसके द्वारा करा गया है ये आप लोगों ने मुझे कमेंट सेक्शन में जो है वो बताना है। किसमें बताना है भाई, कमेंट सेक्शन में जो है वो बताना है। यहाँ तक आप लोगों के सवाल थे जितने भी थे, कल की हाईलाइट को कवर करते हुए, आज की हाईलाइट्स को कवर करते हुए सवाल जो है वो आप लोगों के यहाँ पर बन जाते हैं। इसके बाद मेरी क्लास है कंप्यूटर की, अगर आप वहाँ पे एनरोल करते हैं तो आप सिर्फ और सिर्फ एक रुपये देकर एनरोल कर सकते हैं कंप्यूटर की क्लास के अंदर। आप इसके अंदर एनरोल करें और जुड़ें कंप्यूटर की थ्योरी पोर्शन के साथ पूरा का पूरा भाई, ठीक है। नाइन ए एम क्लास है। अभी के लिए दीजिए धन्यवाद। जय हिंद जय भारत। क्लास को लाइक कर देना, शेयर आप लोगों ने करी नहीं है तो शेयर भी आप सभी एक बारी ज़रूर कर दीजिएगा, ठीक है। जो आंसर दे रहे हैं, हम्म, ठीक है, आप खुद एनरोल कर सकते हो। ज़्यादा अमाउंट जो है वो नहीं है, ओनली वन रुपीज़ जो है वो आपको पे जो है वो अपने अकाउंट से करना है, ठीक है। फ्री ही क्लास है, ओके। जस्ट आपको डाउनलोड करना है abhinay maths ऐप को और वहाँ पे जाके एनरोलमेंट जो है वो करना है। बहुत ज़्यादा तो फिर मत करो, कोई ज़बरदस्ती तो है नहीं कि आपको करना ही। अगर बहुत ज़्यादा आपको लग रहा है तो मत कीजिए, कोई भी ज़रूरत वाली बात नहीं है। नहीं पढ़ना तो मत करो, पढ़ने वाले ही करेंगे ना, बिना पढ़ने वाले थोड़ी ना करेंगे, टाइम पास थोड़ी ना करना है। ओके जी, मिलते हैं आप लोगों से ग्यारह बजे वाली क्लास में।